आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं सोठैला यानी कि गुड़ और सोंठ के लड्डू। ये जच्चा लोगों के लिए बहुत ही लाभकारी होते हैं, क्योंकि बच्चा होने के बाद उनका शरीर इतना कमज़ोर हो जाता है तो ये लड्डू उनको बहुत ही फ़ायदा करते हैं। लेकिन जच्चा ही नहीं, इसको कोई भी खा सकता है, कोई भी व्यक्ति इसको खाए, क्योंकि इसमें जो गुड़, सोंठ और इतने सारे ड्राई फ्रूट्स, देसी घी, सब चीज़ों को डाल करके बनाया जाता है, तो ये बहुत ही टेस्टी भी बनते हैं और बहुत ही लाभकारी है। ये कमर दर्द, घुटनों का दर्द, यानी कि शरीर के लिए बहुत ही सेहतमंद है, जच्चा के लिए तो बहुत ही ज़्यादा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सोठैला बनाने के लिए हमने जो सामग्री ली है वो हम आपको बता देते हैं। तो इसमें हमने 150 ग्राम मखाना लिया है, 100 ग्राम सोंठ ली है, 50 ग्राम हल्दी लिया है, 150 ग्राम ये नारियल है, इसको हमने छोटा छोटा सा काट लिया है, 100 ग्राम ये काजू है, 100 ग्राम बादाम है, 100 ग्राम किशमिश है और ये 150 ग्राम गोंद है। गोंद बहुत ही लाभकारी होता है, ये कमर दर्द में बहुत ही फ़ायदा करता है। ये 50 ग्राम पोस्ता दाना लिया है, ये 700 ग्राम देसी घी है, ये 1 किलो गुड़ है। देसी घी की मात्रा बहुत ही ज़्यादा लगती है क्योंकि ये सारी चीज़ों को हमको देसी घी में ही भूनना है और देसी घी ही डाल करके हम लड्डू बनाएंगे। ये लड्डू जाड़े के लिए बहुत ही सेहतमंद है। एक लड्डू खाने के बाद आप एक ग्लास दूध पी लीजिए, आपके शरीर का सारा दर्द एकदम छूमंतर हो जाएगा। तो इसको बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई चढ़ाई है और उसमें हमने घी डाल दिया है। घी गर्म हो गया है और इसमें हमने काजू डाल दिया है। काजू डाल करके इसको हम हल्का गुलाबी होने तक फ्राई कर लेंगे। ये फ्राई हो गए हैं, इनको हम निकाल लेते हैं, क्योंकि जो भुना हुआ ड्राई फ्रूट होता है वो बहुत ही टेस्टी लगता है और जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। इसी घी में हमने बादाम डाल दिया है और इसको भी हम भून लेते हैं। सारे ड्राई फ्रूट्स को लो फ्लेम पर ही भूनें। जब लो फ्लेम पर ये भूने जाते हैं तो ये अंदर तक पक जाते हैं और इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। बादाम हो गए हैं, इनको भी हम निकाल लेते हैं। ये किशमिश भी इसमें डाल दी है और ये देखिए कैसे फूल गई है, तो इनको हम निकाल लेते हैं। अभी हमने किसी भी ड्राई फ्रूट को काटा नहीं है, सिर्फ गरी को ही काटा है। इनको हम भूनने के बाद काटेंगे। गरी को भी हमने भून लिया है और इसको भी हम निकाल लेते हैं।
और ये मखाना हम इसी में डाल देते हैं। मखाना को भी हम इसी में रोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा घी मखाने में और डाल सकते हैं। थोड़ा घी कम लग रहा था तो हमने मखानों में और डाल दिया था। और ये मखाना अच्छे से भून गए हैं, देखिए कितने क्रिस्पी हो गए हैं। तो हम मखाना को भी निकाल लेते हैं। और मखाना को हमने पहले ही काट लिया था। और इसी कढ़ाई में ये खसखस यानी कि पोस्ता दाना, ये पोस्ता दाना भी भुन गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। और इसमें हमने और घी डाला है। तो अब हम इसमें भूनेंगे गोंद। गोंद भूनने के लिए हमको ज़्यादा घी की ज़रूरत होती है। और गोंद इस तरह से मार्केट में आता है छोटा छोटा सा पीस वाला। अगर आपने जो गोंद लिया है उसके पीसेस बड़े बड़े हैं तो उसको आप तोड़ लीजिए और तोड़ने के बाद तब भूनिए, क्योंकि जो गोंद होता है अगर बहुत बड़ा बड़ा होता है तो वो अंदर नहीं भुन पाता है और अंदर गुठलियाँ रह जाती हैं। लेकिन ये जो हमने मंगाया है मार्केट से, ये छोटा छोटा ही गोंद है, ये इसको तोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ी है। गोंद को भूनते समय भी फ्लेम को मीडियम रखें, बहुत तेज़ फ्लेम होगी तो गोंद हमारा अंदर तक भुन नहीं पाएगा और ऊपर से जल जाएगा। अंदर तक भूनना बहुत ज़रूरी है। अगर गोंद अंदर तक नहीं भुना होगा तो ये दांतों में चिपकेगा, तो इसलिए गोंद को अच्छी तरीके से भूनें। ये भुनने के बाद एकदम क्रिस्पी हो जाता है और ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। और ये कमर दर्द, जोड़ों के दर्द और घुटनों के दर्द के लिए तो रामबाण है, इसलिए गोंद डालना इसमें बहुत ज़रूरी है। इसी तरीके से जो गोंद बचा है हम पूरे गोंद को इसमें भून लेते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, चैनल पर नए हैं तो उसको subscribe कर दीजिए, पास में बनी हुई बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ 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 इसको like share किए बिना बिल्कुल भी यहाँ से मत जाइए। तो देखिए सारा गोंद भुन गया है और जो इसमें घी बचा है उसी में हम हल्दी डाल देते हैं। हल्दी हमने 4 टेबलस्पून डाली है, ये लगभग 50 ग्राम है। और घी भी थोड़ा सा और डाल दिया है क्योंकि इसको अच्छे से भून जाने दें। अगर हल्दी भुनी नहीं होगी तो उसमें कच्चापन आएगा। और इसी में हम सोंठ डाल देते हैं। सोंठ की मात्रा आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसका कोई बाउंडेशन नहीं है कि हमको जितना हमने बताया है आपको इतनी ही ड्राई फ्रूट लेना है। आप अपनी पसंद के हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल दें और कम या ज़्यादा भी कर दें। हल्दी और सोंठ भुन गई है, इसको भी हम निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में हमने घी डाल दिया है।
घी गर्म हो गया है और इसी घी में हम ये गुड़ डाल देते हैं। जो तरीका हम आज बताने जा रहे हैं, इस तरीके से आपने कभी भी सोठैला नहीं बनाया होगा। एक बार आप इसको बना के देखिए, क्योंकि ये बहुत ही डिफरेंट टाइप है और ये बहुत ही टेस्टी बनता है और ये फ़ायदेमंद तो इतना ज़्यादा है कि आप इसके गुड़ जब खाएंगे तभी जान पाएंगे। इस समय गैस की फ्लेम को एकदम स्लो रखना है, हमको चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ गुड़ को इसमें मेल्ट करना है, यानी कि थोड़ा सा गला देना है। तो इसी तरीके से पलटते पलटते गुड़ को हमने गला दिया है और इसमें करीब 100 ग्राम घी हमने और डाल दिया है। गुड़ और घी को अच्छी तरीके से मिक्स हो जाने देते हैं। गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। कढ़ाई गर्म है तो उसी में ये दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। घी की मात्रा आप ज़्यादा ही रखिए, कम रखेंगे तो ये टेस्टी नहीं बनेंगे। और घी इसमें देसी घी ही डालिए, रिफाइंड या फिर किसी और चीज़ का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। घी और गुड़ जो है वो अच्छी तरीके से मिक्स हो गया है। तो ये हमने पोटैटो मैशर लिया है, इससे हम मखाना को थोड़ा सा क्रश कर लेते हैं, क्योंकि बहुत बड़े बड़े मखाने होते हैं तो लड्डू बनाते नहीं बनते हैं। तो इस वजह से हमने थोड़ा सा इसको दबा दबा करके इसको क्रश कर लिया है, क्योंकि ये काफ़ी क्रिस्पी हो गए हैं, बहुत ही आसानी से क्रश हो जाएंगे। देखिए कुछ इस तरह का मखाना हो गया है। अगर हम इसको मिक्सी में डाल देते तो ये काफ़ी पाउडर जैसा हो जाता। और ये ड्राई फ्रूट भी हमने काट लिए हैं, काजू, बादाम, किशमिश, सब चीज़ों को हमने काट के थोड़ा छोटे टुकड़े कर लिए हैं। अब इस गुड़ में हमने मखाना डाल दिया है, यानी कि जितना भी सामान हमने भून करके रखा है वो सारा सामान हम इसमें डाल देंगे। अभी हम इसमें गोंद नहीं डालेंगे, बाकी सारी चीज़ें डाल देंगे। अभी हम आपको बताएंगे कि हम गोंद अभी क्यों नहीं डालेंगे। ये हल्दी, सोंठ, ये सब चीज़ें हम इसमें डाल देंगे, पोस्ता दाना भी डाल देंगे और अच्छी तरीके से इन सब चीज़ों को मिक्स कर देंगे। ये लड्डू बहुत ही टेस्टी भी लगते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद हैं, बहुत ही इसमें आयरन है, क्योंकि गुड़ में भरपूर मात्रा में आयरन होती है। ये ऐसे भी कोई खाए तो गुड़ को खाने के बाद खाने से खाना डाइजेस्ट हो जाता है और हमारी सेहत के लिए गुड़ बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और गुड़ गर्म भी होता है तो इससे जाड़ा भी नहीं लगता है। तो सोंठ, गुड़, ड्राई फ्रूट सभी चीज़ें इसमें जो है वो गर्म ही हैं, तो विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स, आयरन, कैल्शियम सभी चीज़ें इसमें हैं। तो आप खुद ही सोच सकते हैं कि ये कितने अच्छे लड्डू बनेंगे। कढ़ाई में हमने मिक्स कर लिया है और एक हमने परात लिया है, उसी में हमने सारा मटेरियल डाल दिया है। अब इसको हाथ से अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे, जिससे सारी जगह पे सारा सामान इवनली पहुंच जाए। तो इसको हमने मिक्स कर दिया है और अब इसमें हम गोंद डालेंगे। तो गोंद बाद में डालने से ये होता है कि गोंद थोड़ा सा खड़ा खड़ा रहता है तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर हम साथ में पहले ही डाल देते तो गोंद पूरा उसी में मिक्स हो जाता और लड्डू खाने में कम अच्छे लगते। लेकिन अगर गोंद इस तरह से आप बाद में डालेंगे तो जब दांत के नीचे गोंद आता है तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो हमने मिक्स करने के बाद गोंद को इसमें डाला है और डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे। अब थोड़ा थोड़ा सा हाथ में डो ले करके, यानी जो इसका मटेरियल है इसको ले करके हम इसके लड्डू जैसे बना लेंगे। लड्डू आप किसी भी शेप के बना सकते हैं, पिड़िया की तरह से लंबे भी या गोल, आप कैसे भी बना लीजिए। ये लड्डू बहुत ही टेस्टी है, आप एक बार इसको घर पे ज़रूर बनाइएगा। इस जाड़े में तो बहुत ही फ़ायदेमंद है क्योंकि अक्सर लोगों को कमर दर्द, घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द, इससे परेशान रहते हैं। तो ये लड्डू उनके लिए भी बहुत फ़ायदा है और जिनके वहाँ बच्चे हुए हैं यानी कि जच्चा लोग हैं उनको तो ये बहुत ही फ़ायदा करेंगे क्योंकि उनके लिए तो ये ख़ास लड्डू हैं। तो इसी तरीके से आपको सारे लड्डुओं को बना लेना है। रेसिपी आपको अगर पसंद आ रही है, पसंद आई है, अगर वीडियो मेरा थोड़ा सा भी आपको पसंद आया है तो प्लीज़ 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 इसे like ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके हमको ज़रूर बताइए कि हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी, क्योंकि आपके कमेंट करने से ही हमको काफ़ी मोटिवेशन मिलता है और नई नई रेसिपी बनाने का भी बहुत मन करता है। तो ये देखिए हमने सारे लड्डुओं को बना लिया है, ऊपर से काजू लगा करके इनको गार्निश भी कर दिया है। अब ये देखिए देखने में कितने सुंदर लग रहे हैं और इसके गुण तो हम कई बार आपको बता चुके हैं वीडियो में कि ये बहुत ही फ़ायदेमंद हैं, बहुत ही टेस्टी भी हैं और बहुत ही ताकतवर हैं। और घुटनों का दर्द, कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द, तो इसको खाने के बाद आपका छू मंतर हो जाएगा। आपने अभी तक subscribe नहीं किया है हमारे चैनल को तो प्लीज़ इसको subscribe ज़रूर कर दीजिए। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ में। तब तक के लिए ईट हेल्दी, थिंक हेल्दी।